मुख्य मंत्री शिवराज सिंग चोहान ने कहा संकट का समय है लेकिन किसानों से समंधन मूरलिप पर गेमों की खरीदी आज से प्रारम हो रही है सोसल डिस्टेंसिंग बनाय रखने के लिए किसानों को एसमेस कर बुलाया जाएगा आपको असुविदा ना हो अता समुचित विवस्था की गई है सम मिलकर सही योग करें प्रियाग एक्स्प्रेन नियूज के लिए ब्रिज कुमार की खास रिपोर्ट मेरे प्रिये किसान बेहनों और भाज़ों कोरोना के संकट से सारा देश जूच रहे लेकिन मैं जानता हूँ कि हमारी फसल पी तयार है बड़ी मेहनत से खून बसीना एक करके आपने अपनी फसल उत्पारित की है और इसलिए जरूरी है कि संकट कितना भी बड़ा हो लेकिन समय पर आपकी फसल खरीदी जाए और इसलिए हमने तैकिया है कि 15 अपरेल से नियून्तम समर्थन मूली पर ग्यहूं चना मसूर और सर्सों की खरीदी प्रारम्ड की जाएगी आप जानते हैं इस समय कई परेसानिया और दिक्कते हैं अभी तक खरीदी के लिए प्रदेश के बाहर से मजदूर आते थे हम माली जैसे काम वो प्रसिक्षित मजदूर कर देते लागडाउन के कारण वो अब नहीं आपाईगे उसलिए हम कौसिस कर रहे हैं इस्थानी मजदूरों को ही हम प्रसिक्षित करें ताकि उनको रोजगार भी मिल जाए और हम खरीदी भी कर पाएं हमने इस बार कौसिस की है कि खरीदी केंट पर भीड़ ना लगे उसलिए एक दिन में एक खरीदी केंट पर एवरेज दस से बारा किसान ही आएं SMS जब करें तब ही आपको आना है बिना SMS के नहीं आना है और SMS भी हम दो हिस्तों में करेंगे सबेरे सिले के दुपहर तक आने वाले के साथ और दुपहर के बाद आने वाले के साथ किसी भी कीमत पर खरीदी केंट पर भीड़ नहीं करना है क्योंकि भीड़ अपनी जिन्दगी पर संकट है और इसलिए जब आपकी बारी आए SMS आए तब ही आपकी उपज लेके आएं लेकिन पूरी साथधानी से आएं ओब करोन संक्तिममन का खत्रा उनको जला होता है किसी बीमारा को नहीं आने देना है और अगर जिस दिन आपकी बारी उस दिन नाभी आप आये तो एक चिंदा मत करना आपको और मोका मिले गा तहां यदा स सम्बाब सारी देवस्थाइं बनाने के हम पोसेस कर रहे खरीदूं। लेकिन परेसानी हो सकती है। उस परेसानी के पार हम चाहिए आपके सही होग से। इसलिए आपका सही होग चाहिए। व्यावस्ता हम खुद मिलके बनाएं। सेहरों मंडियों भीड़ना हो इसलिए भी तैकिया है। कि ब्यापारी अपने निजी खरीद के अंदर भी बना सकेंगे मंडी के बाहर। और वहां भी आप अपनी उपजबेश सकेंगे। ब्यापारी आपके गौओं में आके आपके घर से भी फसल खरीच सकेंगे इसकी अनमत ही भी दिये। मंडी का लाइसेंसी ब्यापारी नियंतरन उस पर रखते हुए आप उसको भी अपनी फसल बेंच पाएंगे। मेरे बेहनों और भाईव अभूत उर्व संकट का समय हैं। पूरी दुनिया एक बड़े संकट से जूच रही हैं। लेगन ऐसे समय हमने आपके फसल खरीचने का फैसला किया है। असलिए मैं आपसे अपील करता हूँ। मेरे बेहनों और भाईव अपना काम है। अपसरकारी हमने कोई पूरा सहयोग कीजिए, स्वेम बिवस्थाइब बनाएए। कोई परिशा नहीं आए तो मैं तो हूँ साथ हुए। एक एक दाना खरीद है कि चिंदा मत करूँ। आए मिलके उपारजन के इस काम को जो किसानों के लिए बहुत महत्पूर है। निर्विग्न संपन्द करें। बहुत बहुत हुए। ले विए एक दरिव'?